एवरीवन, और आप सबका मैं स्वागत करती हूँ अपने इस channel well tarot and astrology में और इस नई वीडियो में जिसमें आप जानेंगे Future of your relationship, यानी आपके इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या है और क्या सच्चाई है आपके इस रिलेशनशिप की, आपकी एनर्जी, आपके पार्टनर की एनर्जी, नेक्स्ट मूव। ठीक है, तो आज की इस रिले-, आज की इस रीडिंग के अंदर आप ये सारी चीज़ें जान सकोगे। तो यहाँ पर जैसे कि दो कार्ड्स हैं, card number one, card number two, इनमें से आप अपने लिए एक कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो उस पर्सन को माइंड में रखते हुए जिस पर्सन के लिए आप ये रीडिंग चेकआउट कर रहे हैं। ठीक है, और उस रीडिंग को आप चेक कर सकते हैं, टाइम पाइल मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। ठीक है, और अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, hit a subscribe button, hit a bell icon, and अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो hit a like button as well. Okay, ठीक है, तो सबसे पहले हम रीडिंग चेकआउट करेंगे थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स की। ठीक है, till that I am keeping this four of sword aside. वैसे जो थ्री ऑफ स्वॉर्ड होता है guys, it is a situation जहां पर आप शायद नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, या फिर थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस है कोई, या फिर उस पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया है, या अभी आप दोनों के बीच में बिल्कुल बातचीत नहीं हो पा रही है, किसी रीज़न की वजह से फाइट चल रही है। क्योंकि ये जो कार्ड है ये पेन को शो करता है, इमोशंस को शो करता है, गिल्ट को शो करता है, एंग्जाइटी को शो करता है। तो ओवरऑल मे बी आप लोगों ने ये कार्ड सेलेक्ट करा है तो मे बी आप इनमें से किसी एक सिचुएशन में हैं। ठीक है, तो अब हम सबसे पहले डिवाइन गाइडेंस के थ्रू आपकी, आपकी करंट एनर्जीज को चेक करेंगे। तो please divine, please help my viewers के उनकी करंट एनर्जीज क्या है। Two of swords and last card is ace of pentacles. Okay, please divine help my viewers to know their person's current energy, आपके पर्सन की करंट एनर्जीज क्या है। Knight of Wands and at last it was the World card. Okay, ठीक है, तो सबसे पहले हम जैसे आपकी एनर्जी यहाँ पर मैंने चेक करी है तो it was two of sword, जो यानी आप इस टाइम पर टेंशन में हैं, स्ट्रेस में हैं, एंग्जाइटी में हैं। ठीक है, बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है मैं इस रिलेशनशिप में रहूं या फिर मूव ऑन कर जाऊं। ठीक है, आप इस पर्सन पे बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हो, बहुत ज़्यादा भरोसा करते हो आप इस पर्सन से, और आप कहीं ना कहीं इस चीज़ को फील करते हो कि मैं इस पर्सन के बिना नहीं रह सकती हूँ। ठीक है, this is a blind trust which I am seeing. ठीक है, और आपको ये चीज़ बहुत अंदर से फील होती है कि मैं इस पर्सन के बिना नहीं रह सकती हूँ, ठीक है, और ये पर्सन कहीं मुझे छोड़कर चला ना जाए, कहीं ये पर्सन मुझे धोखा ना दे दे, वरना मैं कैसे रह पाऊंगी। क्योंकि बेसिकली ये जो एक कार्ड है, it was showing me the blind trust you do on your person, ठीक है। और आपको इस रिलेशनशिप में चाहिए वो स्टेबिलिटी, यानी आपको वो स्टेबिलिटी नहीं मिल रही है, वो कमिटमेंट नहीं मिल रही है अपने रिलेशनशिप में। या तो अगर आप कमिटेड हैं तो you want to marry this person और आपको वो चीज़ नहीं मिल पा रही है इस रिलेशनशिप में, and you are really worried with this situation कि आगे क्या करूं मैं, ठीक है, क्या करूं कि मुझे इस पर्सन से कमिटमेंट मिल जाए, मैं क्या करूं कि आ, मैं इस पर्सन पे ट्रस्ट कर रही हूँ इतना, तो मुझे इस रिलेशनशिप में क्या मिलेगा आगे, ठीक है। तो आपको बेसिकली इस रिलेशनशिप में एक स्टेबिलिटी चाहिए, इस पर्सन के साथ लॉन्ग टर्म में रहूँ, ये चीज़ आपको कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप में चाहिए और यही चीज़ आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, यही चीज़ आप अपने इस रिलेशनशिप में एक्सपेक्ट कर रहे हो। तो this is about your current energy, ठीक है। और आपके पार्टनर की अगर मैं करंट एनर्जी देखूं तो शायद वो बहुत गुस्से वाले हैं, गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, ठीक है, और वो बहुत क्विक डिसीजन मेकर हैं, ठीक है, वो जल्दी से सोचते नहीं हैं, एकदम से हाँ या ना ही makes that decision, ही और she makes that decision. अपने आप को वो काफ़ी प्रोटेक्टिव रखना पसंद करते हैं, ठीक है। और कहीं ना कहीं वो उन्हें अगर ज़रा भी ये चीज़ फील हो कि आप किसी और से बात कर रहे हैं या आप आ, किसी और को आपने कॉल करा या टेक्स्ट करा, तो वो उन्हें बहुत जल्दी बुरा लग जाता है। तो वो बुरा मानने वालों में से भी हैं शायद, ठीक है। तो बाकी मैं जो इस कार्ड के थ्रू चैनलाइज कर पा रही हूँ वो ये चीज़ है कि he also has an emotion for you, उनकी तरफ से भी इमोशंस हैं आपके लिए, ठीक है, उनकी तरफ से भी ये चीज़ पॉजेसिवनेस है, ठीक है, लेकिन वो उस चीज़ को ना शो नहीं करते, वो अपने इमोशंस को इतनी प्रॉपरली एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वो बाहर से बहुत ज़्यादा, जैसे इन्होंने भी ये आर्मर पहना हुआ है ना, वो बाहर से अपने आप को बहुत ज़्यादा मजबूत दिखाने की कोशिश करते हैं। वो ये दिखाने की कोशिश करते हैं इस रिलेशनशिप में कि ठीक है मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अंदर से ही फील्स वेरी बैड। वो आप किसी और से बात करें या आप उन्हें कॉल या टेक्स्ट ना करें तो वो बहुत जल्दी बुरा मान जाते हैं। तो वो जैसा वो अपने आप को कहीं ना कहीं बाहर से शो कर रहे हैं ना, वो शायद अंदर से वैसे नहीं है, And this is his current energy. और वो जो इस रिलेशनशिप में भी यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं जैसे कि आप। It is also the card जो कि स्टेबिलिटी शो कर रहा है, तो वो भी इस रिलेशनशिप को स्टेबल बनाना चाहते हैं, लेकिन उन्हें फ़र्क इस चीज़ का पड़ता है कि चार लोग मुझे क्या कहेंगे, ठीक है। वो रियली उस चीज़ पे बहुत फ़र्क करते हैं कि अगर मैं इन्हें कमिटमेंट दे भी दूं मैरिज के लिए, अगर मैं इन्हें कमिटमेंट दे भी दूं तो क्या मैं उस कमिटमेंट को पूरा कर पाऊंगा। तो जब तक वो अंदर से श्योर नहीं हो जाते टिल that वो आपको कमिटमेंट नहीं देंगे, ठीक है। जब तक उन्हें ये फील नहीं हो जाता that yes मैं सब कुछ हैंडल कर पाऊंगा, क्योंकि उनके रास्ते में बहुत ऑब्स्ट्रैकल्स हैं, बहुत स्ट्रगल्स हैं और उनके लिए भी इजी नहीं है आपको कमिटमेंट प्रोवाइड करना, ठीक है। वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा फील करते हैं, लेकिन he also want stability, ही और she also want कि वो स्टेबल रहें आपके साथ इस रिलेशनशिप में, ठीक है। और वो कुछ भी इस कार्ड के थ्रू भी दिख रहा है कि वो पर्सन भी आपके साथ कुछ हाइड नहीं कर रहे हैं। He also has a true feelings for you, ठीक है। अंदर से, चाहे ऊपर से वो जितने भी सख्त हों, अंदर से he was very soft, soft hearted person, ठीक है। तो ये तो हुई एनर्जी आपकी और आपके पार्टनर की। बाकी हम चेक करते हैं नेक्स्ट मूव अब आपका, ठीक है, next move of the viewers. Okay, आपका नेक्स्ट मूव क्या होगा? Okay, so the cards fall down, wait, transparency, the card was transparency which came from your side, ठीक है। तो please divine guidance help my viewer to know. Okay, cards are fall down, so I just, okay, so please divine, please help my viewers to know कि उनके पर्सन्स का नेक्स्ट मूवमेंट क्या होगा। Oh my God, he is a soulmate, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप जैसी भी सिचुएशन में हैं, चाहे आप पेन की सिचुएशन में हैं, चाहे आप थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस की सिचुएशन में हैं, ठीक है, इस पर्सन is your soulmate, ठीक है, ये पर्सन आपका सोलमेट है, ठीक है। ये पर्सन के साथ आपका आ, मैं ये चीज़ कहूँगी, चाहे जितना भी वो आपको पेन दे रहे हैं, जितना भी आपको एंग्जाइटी दे रहे हैं, लेकिन एट लास्ट वो इस चीज़ को रियलाइज करेंगे कि वो आपके बिना नहीं रह सकते and he will come back to you, ठीक है। अगर आप इवन अभी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, एक फाइट में हो, आ, या फिर ऐसी किसी सिचुएशन में हो जहाँ पर आप एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे हो, या बुरा लग रहा है किसी चीज़ को लेकर, गुस्सा आ रहा है किसी चीज़ को लेकर, तो I will suggest you कि वो वापस आपके पास आ जाएंगे, because he know very well कि वो आपके बिना नहीं रह पाएंगे, ठीक है। मे बी उन्होंने आपके अलावा और लोगों को चूज करा हो, एक बार देखा हो, लेकिन उन्हें ये चीज़ रियलाइज हुई है कि वो आप ही हो उनके लिए, ठीक है, जैसे वो कंफर्टेबल आपके साथ थे वैसे वो किसी और के साथ नहीं है, तो he is your soulmate. और आप भी अपने वे से अपना नेक्स्ट मूव इस ट्रांसपेरेंसी की तरफ रख सकते हो, ट्रांसपेरेंट होकर उनको अपनी बात क्लियरली कह सकते हो। और ये सिचुएशन कहीं ना कहीं आपके हाथ में जाएगी कि आप अब इस रिलेशनशिप को कैसे आगे ले जाना चाहते हो। ठीक है, आप इस रिलेशनशिप को आगे और मतलब किस वे में मोड़ना चाहते हो। अगर आप इस रिलेशनशिप में मूव ऑन करना चाहते हो या स्टे करना चाहते हो तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें काफ़ी हद तक आपके हाथ में रहेंगी। ठीक है, तो these are the next moves of your partner. बाकी हम एक एंजलिक ब्लेसिंग्स भी ज़रूर चेक करेंगे that what the angel wants to say to you for your relationship. तो please angels, please guide my viewer उनके रिलेशनशिप के लिए। Okay, ask for help from others. Maybe this can be your situation जहां पर आप अपने फ्रेंड्स की हेल्प uh, ले सकते हैं या किसी नोन पर्सन की हेल्प ले सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं कि आगे आपको इस रिलेशनशिप को कैसे लेकर जाना है। ठीक है, तो दिस इज द गाइडेंस जो एंजल्स आपको प्रोवाइड करना चाह रहे हैं। ठीक है, कि ask for help from others. ठीक है, तो this is all about the reading for the persons who have selected pile number 1. If this reading actually resonates with you, hit a like button and share it with your friends as well. Hi everyone, so those who have selected the pile number 2, which is Four of Wands. तो यहाँ पर मैं ये चीज़ कहूँगी कि फोर ऑफ वैंड्स इस चीज़ को शो करता है कि मे बी आप you had a very good past जहाँ पर आप दोनों ने काफ़ी अच्छा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड करा है और आपके ड्रीम्स भी ये हैं कि आप एक दूसरे से मैरिज करो, इस रिलेशनशिप को या तो नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाओ, या फिर some of you might be waiting for the commitment. अपने पर्सन से आप कमिटमेंट चाहते हो, तो फोर ऑफ वैंड उस कमिटमेंट को शो करता है, ठीक है, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो अपने रिलेशनशिप में। तो जिन्होंने भी maybe pile number 2 select करा है, या तो वो मैरिड हैं और वो अपने पार्टनर्स के लिए रीडिंग करवा रहे हैं, या फिर they wanted to get married with their partners. ठीक है, तो हम आपकी एनर्जी और आपके पर्सन्स की एनर्जी को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर। तो please divine, please help my viewers to know कि उनकी एनर्जी क्या है, viewers energy. Okay, so your energy is the magician and the last card is Eight of Wands. Okay, so please let my okay my viewers to know their person's energy. तो आपके पर्सन्स की एनर्जी क्या है, please divine, please help my viewers to know.
Okay, such a beautiful card it is. Your person's energy is six of cup and four of cups. Oh my God, such a beautiful cards are there. ठीक है, तो आगे जैसे कि जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट करा है, तो जहाँ तक कि उनके पार्टनर की तरफ से मुझे लग रहा है ना, तो the person is you are having a karmic relation with you. आपके साथ कोई उनका कार्मिक रिलेशन है, ठीक है, पास्ट से कोई रिलेशन है आपका, ठीक है, मे बी पास्ट लाइफ्स में या फिर पास्ट से कोई ऐसा रिलेशन है जिस वजह से डेस्टिनी उनको आपकी लाइफ में लेकर आई है, ठीक है। And it is such a beautiful relationship. चाहे आप सैड हो, चाहे आपके बीच में फाइट्स होती है, चाहे आप अलग होने की कई बार में भी कोशिश भी करते हो, लेकिन फिर भी आप अलग नहीं हो पाते हो। And this is what your partner energy is. उनकी तरफ से मुझे, क्योंकि ये कार्ड हमने आपके पर्सन की एनर्जी के लिए निकाले थे, and these are such a beautiful card जो कि उनके इमोशंस शो करती है, ठीक है। वो आपसे में भी अलग रहने की कोशिश भी कर चुके हैं, लेकिन फिर भी वो आपसे अलग नहीं रहते हैं। तो मे बी आपकी वो सिचुएशन चल रही है जहां पर आप इन एंड आउट वाली सिचुएशन होती है ना, कि कभी सब कुछ सही हो जाता है, कभी सब कुछ खराब हो जाता है। तो दैट इज द सिचुएशन जो यहाँ पर चल रही है आपकी और आपके पार्टनर के बीच में। It is a karmic relationship. तो यानी ये एक ऐसा रिलेशनशिप है जो मतलब never ending kind of relationship it is. यहाँ पर मुझे उनकी तरफ से ये चीज दिख रही है कि वो इस रिलेशनशिप को बहुत बेटर बनाना चाहते हैं, ठीक है, आ, लेकिन उन्हें अपने रिलेशनशिप में, क्योंकि यहाँ पर भी जैसे एक कप इन्हें ऑफर करा जा रहा है, he is not able to take it, तो मे बी वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कमिटमेंट को, लेकिन वो कमिटमेंट उन्हें शायद नहीं मिल पा रही है यहाँ पर ओवरऑल अगर देखा जाए तो, ठीक है। वो एक्सपेक्ट जो कर रहे हैं, मे बी शायद वो इस टाइम पर इतने स्टेबल नहीं है, ठीक है, या तो अर्निंग प्रॉब्लम्स हैं या कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं जिस वजह से वो अभी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने में आ, मतलब सक्षम नहीं है जिसे कहा जाए, ठीक है। तो वो अभी आपको उस वे से कमिटमेंट नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं, क्योंकि as such it is also the card of marriage. तो यहाँ पर मैं ये चीज़ कहूंगी कि अगर आप कमिटमेंट के लिए उनसे वेट कर रहे हैं तो यहाँ पर वो अभी आपको इसीलिए कमिटमेंट नहीं दे पा रहे क्योंकि वो खुद जानते हैं कि वो स्टेबल नहीं है, और इसीलिए उनकी एनर्जी भी ऐसी ही उठकर आई है जहां पर वो अभी एक्सेप्ट नहीं कर सकते आपके प्रपोजल्स, अभी एक्सेप्ट नहीं कर सकते जैसी भी आपकी सिचुएशन है। You know it very well, right? आपको इस चीज़ के बारे में बहुत पता होगा कि जो आप इस टाइम पर उन्हें ऑफर कर रहे हैं वो उसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, अभी उसे एक्सेप्ट नहीं कर सकते, I am sorry.
ठीक है, तो ये आपके पर्सन की एनर्जी है। आपकी एनर्जी वाज वेरी कॉन्फिडेंट मुझे यहाँ पर दिख रही है। It was a magician kind of a personality, such a charming personality शायद आपकी है जो मुझे इस कार्ड के थ्रू दिख रही है। ठीक है, तो यहाँ पर मे बी आप बहुत नॉलेजेबल भी हैं और आप इंट्यूटिवली भी आपको पता है कि आपके रिलेशनशिप का कहीं ना कहीं फ्यूचर क्या होगा, आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से मालूम है, राइट right? और आप शायद बहुत स्टेबल हो अपने लाइफ में, एक स्टेबल माइंडसेट मुझे यहाँ पर दिख रहा है आपका। ठीक है, बहुत ही चार्मिंग पर्सनालिटी में भी बहुत लोग हैं जो आपको लाइक करते हैं, आपको पसंद करते हैं, लेकिन you are too honest in a relationship कि आप इस पर्सन के साथ रहना चाहते हो, right. You are too honest in the relationship, तो आप इधर उधर कहीं देखते भी नहीं हैं। एंड uh, यहाँ पर मुझे ये चीज़ भी दिख रही है that you are having that personality जो मतलब कहीं ना कहीं आप अपने पार्टनर को भी इस वे से आपकी पर्सनालिटी कि उन्हें भी आप एग्री कर लो, जो भी आ, मतलब कमिटमेंट अगर आपको चाहिए तो आप उस कमिटमेंट के लिए भी अपने पार्टनर को एग्री कर सकते हो। तो एवरीथिंग, ये रिलेशनशिप का कहीं हद तक होल्ड जो है वो आपके हाथ में इस कार्ड के थ्रू मुझे दिख रहा है। ठीक है, और that is the basic situation जो मुझे यहाँ पर दिख रही है। और ये सेकेंड कार्ड मुझे बेसिकली ये चीज़ शो कर रहा है कि आपको गुस्सा बहुत जल्दी आता है, मे बी आप एंगर की सिचुएशन में बहुत जल्दी आ जाते हो और इस रिलेशनशिप में मे बी फाइटिंग इश्यूज या फिर फाइट की शुरुआत कहीं ना कहीं आपसे होती है, क्योंकि आपकी थोड़ी जजमेंटल पर्सनालिटी भी है, शायद आप क्वेश्चनिंग भी बहुत करते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल मैं ये चीज़ कहूँगी कि आपको गुस्सा भी बहुत जल्दी आता है एंड फाइट्स की शुरुआत भी कहीं ना कहीं आपकी तरफ से होते हैं। जैसे कि मुझे दिख रहा है ना कि ऑलमोस्ट इस रिलेशनशिप का होल्ड आपके हाथ में है। ठीक है, कि आप जैसे चाह रहे हो वैसे ही रिलेशनशिप को लेके जाना चाह लेकर जा सकते हैं, राइट। फ्लावर जैसे कि हमें दिख रहा है तो यहाँ पर काफ़ी अबंडेंट फुल है आपका रिलेशनशिप। ठीक है, it's such a beautiful relationship it is. यहाँ पर बाकी जो ये कार्ड मुझे शो कर रहे हैं तो ये थोड़ा एंगरफुल पर्सनालिटी है, लेकिन आपके ड्रीम्स बहुत हैं इस रिलेशनशिप को लेकर। लाइक आप इस पर्सन के साथ ट्रैवल करना चाहते हो, बहुत चीज़ें हैं, बहुत सारी विशेज़ हैं आपकी, सारे आपकी विशेज़ हैं जो आप इस पर्सन के साथ कहीं हद तक फुलफिल करना चाह रहे हो, लेकिन अभी तक आप कर नहीं पा रहे हो। And you are really thinking कि क्या मैं इस पर्सन के साथ वो विशेज़ फुलफिल कर पाऊंगी या नहीं। तो ओवरऑल इस पर्सन के साथ आप घर बसाना चाहते हो, इस पर्सन के साथ आप रहना चाहते हो, बहुत कुछ है जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, राइट। और वो कमिटमेंट लेकिन अभी तक आपको नहीं मिला है। तो ओवरऑल जो सच्चाई मुझे यहाँ पर दिख रही है, जो एक फ्यूचर मुझे यहाँ पर दिख रहा है, जो करंट एनर्जीज बेसिकली मैं कहूँगी जो मुझे यहाँ पर दिख रही है, was that waiting for a marriage period, लेकिन वो अभी तक पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, राइट। नहीं तो This is also the card जो कि कहीं ना कहीं इस चीज़ को शो करता है कि शायद पेरेंट्स की भी ऑब्स्टैकल है बीच में, राइट? अगर आप मैरिज की तरफ जा भी रहे हो, सोच रहे हो, तो वहाँ पे पेरेंट्स की भी बहुत ऑब्स्टैकल्स है। मे बी आप शायद डिफरेंट कास्ट के हो, डिफरेंट रिलीजन के हो, जिस वजह से you know it very well कि आपके पेरेंट्स इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, right? Okay, so let us check out through the cards क्या फ्यूचर क्या रहेगा, नेक्स्ट एक्शन क्या है आपके और आपके पार्टनर के। So please divine, please help my viewers to know कि उनके नेक्स्ट एक्शन क्या है। Okay, again I got the card of a soulmate, ठीक है, and a clarification. Both the cards I got the same. Okay, and pray more, ठीक है। यहाँ पर जो ओवरऑल मुझे दिख रहा है, yes he is your soulmate and yes there are chances कि आप इस पर्सन से मैरिज करो। एक कार्मिक रिलेशन तो हमें यहाँ पर दिखा ही था, ठीक है, सिक्स ऑफ कप्स के साथ, लेकिन यहाँ पर हमें सोलमेट के था, साथ ये चीज़ कंफर्म हो गई दैट येस ये पर्सन आपके सोलमेट है। And according to the next action just trust on the God, क्योंकि जो डेस्टिनी ने आपके लिए सिलेक्ट करा है it is only for you. तो आप जस्ट प्रे करें, गॉड पे ट्रस्ट रखें, आगे जो भी रिलेशनशिप का मतलब फ्यूचर जैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं मैरिज को लेकर, चीज़ों को लेकर, वो आपको और ब्यूटीफुल होकर मिलेगा, ठीक है। और क्लैरिफिकेशन की आपको ज़रूरत है, may be it is required कि अब आप अपने पार्टनर के साथ ये चीज़ें क्लैरिफाई करें कि क्यों वो चीज़ें आपकी फुलफिल नहीं हो पा रही हैं, क्यों आपके वो विशेस फुलफिल नहीं हो पा रहे हैं, and maybe he needs a clarification, ठीक है। वो क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है आपके रिलेशनशिप में, जो आपके रिलेशनशिप को और स्ट्रांग बनाएगी। तो आगे मुझे आके आपके रिलेशनशिप में वो क्लैरिफिकेशन दिख रही है, यानी आगे जाकर आपके रिलेशनशिप और स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है और क्लैरिफाई होता हुआ दिख रहा है और आपको वो सारी चीज़ें मिलती हुई दिख रही हैं which you are expecting in your relationship. Okay, एक हम एंजलिक मैसेज भी देखें। ओके, तो अब हम एंजलिक मैसेज चेक करते हैं कि आपके लिए एंजलिक मैसेज क्या उठकर आता है। आस्क योर एंजल्स, ओके, अपने एंजल्स, अपने गॉड, जैसे कि यहाँ पर भी हमें देखने को मिला है that you need to pray more, ठीक है। तो अपने गॉड पे ट्रस्ट रखें and ask your angel, they will definitely help you. जो भी आपकी सिचुएशन है, जैसी भी आपकी सिचुएशन है, they are going to help you out. Okay, so I hope ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है। If yes, hit a like button, okay, and share it with as many as people as you can. Thank you so much.